Welcome to Uppsc Manthan. आज हम लोग इस वीडियो में समीक्षा अधिकारी 2016 के लिए अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर को पढ़ेंगे। इस करंट अफेयर में जनवरी 2020 से लेकर अगस्त 2020 तक का है, जो कि एक ये Master Video है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लद्दाख के किस क्षेत्र में गलवान घाटी स्थित है? तो लद्दाख के पूर्वी क्षेत्र में जो है गलवान घाटी स्थित है। दूसरा क्वेश्चन है, गलवान घाटी में भारत चीन के बीच झड़प में कितने भारतीय सैनिक शहीद हो गए हैं? तो 20 भारतीय सैनिक जो है भारत चीन सैनिकों के बीच झड़प में 20 भारतीय सैनिक और 40 से अधिक चीनी सैनिक जो है शहीद हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और चीन के साथ कितने किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है? तो भारत और चीन के साथ जो है 3488 किलोमीटर लंबी सीमा जो है साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल ने भारत के किन क्षेत्रों को अपने नक्शे में दर्शाया है? तो नेपाल ने अभी हाल ही में जो है नया नक्शा जारी करते हुए लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी को जो है अपने नक्शे में दर्शाया है। नेपाल ने किस समझौते का हवाला देते हुए इसे अपना बताया है? तो नेपाल ने जो है सुंगौली समझौते का हवाला देते हुए लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी को अपना बताया है, अपने नक्शे में दिखाया है। अच्छा, सुंगौली संधि क्या है? तो ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के राजा के बीच यह संधि हुई थी, जिससे 1814-16 के दौरान ब्रिटेन और नेपाल के बीच हुए युद्ध के बाद यह समझौता किया गया था। इस, इस पर जो है 2 दिसंबर 1815 को हस्ताक्षर किया गया था और 4 मार्च 1816 को जो है इस पर मुहर लग गई थी। किस पर? सुंगौली संधि पर। सुंगौली संधि किसके किसके बीच हुआ था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाली राजा के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में पाकिस्तान ने भारत के किस क्षेत्र को अपने मानचित्र में दर्शाया है? तो भारत के जो है जम्मू कश्मीर, लद्दाख और सर क्रीक और जूनागढ़ को जो है पाकिस्तान ने नया मैप जारी करते हुए अपने मैप में दिखाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 370 को खत्म करने के लिए राज्यसभा और लोकसभा में किस तिथि को अध्यादेश पर मुहर लगाई गई है? तो अनुच्छेद 370 को खत्म करने के लिए 5 अगस्त, क्रमशः 5 अगस्त तथा 7 अगस्त को जो है इस अध्यादेश पर राज्यसभा और लोकसभा में मुहर लगाई गई है। अनुच्छेद 370 का मसौदा किसने तैयार किया था? तो गोपाल स्वामी अयंगर ने जो है अनुच्छेद 370 का मसौदा तैयार किया था। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 पर राष्ट्रपति ने किस तिथि को हस्ताक्षर किए हैं? तो 9 अगस्त 2019 को जो है जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 पर हस्ताक्षर किए हैं। किस तिथि को जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अस्तित्व में आया है? तो 31 अक्टूबर 2019 को जो है यह अस्तित्व में आ गया है। 21वें विधि आयोग का कार्यकाल कब पूरा हुआ है? तो 31 अक्टूबर 31 अगस्त 2018 को जो है 21वें विधि आयोग का कार्यकाल पूरा हो गया है। 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो जस्टिस बी एस चौहान जो है 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष थे। 22वें विधि आयोग की मंजूरी कब दी गई है? तो 19 फरवरी 2020 को जो है 22वें विधि आयोग की जो है मंजूरी दी गई है। पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष जो है भगवान लाल साहनी हैं। अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए विधायिका में आरक्षण की अवधि 10 वर्ष और बढ़ाने के लिए कौन सा संविधान संशोधन विधेयक पारित किया गया है? तो 126वां जो है संविधान संशोधन विधेयक पारित किया गया है, जिसके तहत आरक्षण की जो क्रीमी लेयर है उसे 10 वर्ष और बढ़ा दिया गया है। अभी हाल ही में दादरा एवं नगर हवेली तथा दमन एवं दीव के प्रस्तावित विलय के परिणामस्वरूप केंद्र शासित क्षेत्रों की संख्या कितनी हो गई है? तो केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या जो है 8 हो गई है। दादरा एवं नगर हवेली तथा दमन और दीव को जो है मिला दिया गया है। संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को राष्ट्रपति ने कब मंजूरी दी है? तो 12 दिसंबर 2019 को जो है राष्ट्रपति ने नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को मंजूरी दे दी है। अच्छा, नागरिकता संशोधन विधेयक में एनआर सी का क्या मतलब है? तो एनआरसी का मतलब है national register of citizens. CAA का मतलब है नागरिकता संशोधन अधिनियम। एनपीआर का मतलब है राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर और एनआरसी का मतलब है national register of citizens. Next question है, राफेल एयर फाइटर विमान की पहली खेप किस एयर बेस पर लैंड की है? तो अंबाला एयर बेस पे जो है राफेल फाइटर विमान की जो है पहली खेप लैंड की है। राफेल एयर जेट विमान का सौदा जो है फ्रांस से उनसठ हजार करोड़ में किया गया था। नेक्स्ट है, पीएम केयर फंड्स ट्रस्ट की ओर से कोविड नाइन्टीन के खिलाफ कितनी राशि आवंटित की गई है? तो इकतीस सौ करोड़ रुपए जो है पीएम केयर फंड्स ट्रस्ट की ओर से जारी किया गया है। भारत के जो प्रधानमंत्री हैं उनके द्वारा यह पीएम केयर केयर फंड्स जारी किया गया था, जिस पे लोगों ने दान दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मनिर्भर भारत पैकेज में राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम के लिए कितने करोड़ रुपए जारी किए गए हैं? तो अभी हाल ही में आत्मनिर्भर भारत पैकेज जो है जारी किया गया था, जिसके लिए राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण के लिए जो है तेरह हजार तीन सौ तिरालीस रुपये जारी किए गए हैं। आत्मनिर्भर भारत पैकेज में ऑपरेशन ग्रीन के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो 500 करोड़ रुपए जो है ऑपरेशन ग्रीन के लिए जारी किया गया है। जून माह में लॉन्च किया गया गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत किस राज्य से किया गया है? तो बिहार के खगड़िया से जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान को लॉन्च किया है। औषधि या हर्बल खेती को प्रोत्साहन देने के लिए कितनी राशि जारी की गई है? तो चार हजार करोड़ रुपए जो है औषधि एवं हर्बल खेती को जो है प्रोत्साहन देने के लिए जारी की गई है। आत्मनिर्भर भारत पैकेज में स्ट्रीट वेंडर्स को विशेष क्रेडिट सुविधा के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो आत्मनिर्भर भारत के तहत जो है स्ट्रीट वेंडर्स को पाँच हज़ार करोड़ रुपए जो है जारी किया गया है। इस पाँच हज़ार करोड़ रुपए में हर स्ट्रीट वेंडर्स को जो है दस दस हज़ार का जो है ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। आत्मनिर्भर भारत पैकेज में मधुमक्खी पालन की पहल के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो 500 करोड़ रुपए जो है मधुमक्खी पालन के लिए आवंटित किया गया है। आत्मनिर्भर योजना में प्रधानमंत्री मत्स्य योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो बीस हजार करोड़ रुपए जो है मत्स्य योजना के लिए, प्रधानमंत्री मत्स्य योजना के लिए जारी किया गया है।
अगस्त माह तक पीएम स्वनिधि योजना के तहत अब तक कितने लाख स्ट्रीट वेंडर से आवेदन प्राप्त हो चुके हैं? तो अगस्त माह तक जो है पाँच लाख स्ट्रीट वेंडरों ने जो है ऋण के लिए आवेदन किया है। आत्मनिर्भर भारत पैकेज में एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो एक लाख करोड़ रुपया जो है आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत जारी किया गया है एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के लिए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत कितने लाख करोड़ राहत पैकेज जो है जारी किया है? तो आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत जो है बीस लाख सत्तानवे हजार तिरपन करोड़ रुपए जो है जारी किया गया है। बहुत से लोग सिर्फ बीस लाख करोड़ जानते हैं, लेकिन ये बीस लाख करोड़ नहीं है, उससे ज़्यादा है। ये पूरा जो है बीस लाख सत्तानवे हजार तिरपन करोड़ रुपए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सशस्त्र बलों को कितने करोड़ रुपए तक की तत्काल पूंजी अधिग्रहण करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो तीन सौ करोड़ रुपए की जो है तत्काल अधिग्रहण पूंजी शक्ति प्रदान की गई है। नेक्स्ट है, बजट 2020 में वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगजनों को कितने करोड़ रुपए मुहैया कराया गया है? तो पंचानवे सौ करोड़, नौ हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए जो है मुहैया कराया गया है बजट 2020 में। बजट 2020 में शिक्षा के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? तो नौ हज़ार निन्यानवे हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए जो है बजट 2020 में शिक्षा के लिए आवंटित किया गया है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत तीसरे किस्त में कितने हजार करोड़ रुपए जारी किए गए हैं? तो सत्रह हजार करोड़ रुपए जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत जो है जारी किया गया है। इस योजना से लगभग 12 करोड़ किसान जो है लाभान्वित होंगे तथा इस योजना पर सरकारी खजाने से पचहत्तर हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत कितने करोड़ मुफ्त सिलेंडर वितरित किए गए हैं? तो अब तक जो है छः दशमलव आठ करोड़ जो है गैस सिलेंडर वितरित कर दिए गए हैं। सरकार की तरफ से प्रति बूंद अधिक फसल के तहत राज्यों को कितना करोड़ रुपया आवंटित किया गया है? तो चार हजार करोड़ रुपया जो है ये फसल के तहत प्रति बूंद फसल के तहत जो है आवंटित किया गया है। वित्त वर्ष 2019-20 में एफडीआई प्रवाह कितना प्रतिशत बढ़ा है? तो 18% जो है एफडीआई प्रवाह बढ़ गया है। 1 जून 2020 को भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया पीएम स्वनिधि योजना के लाभार्थी कौन होंगे? तो स्ट्रीट वेंडर्स जो है पीएम स्वनिधि योजना के लाभार्थी होंगे। स्ट्रीट वेंडर्स का मतलब होता है गली मोहल्ले में ठेले लगाने वाले, रोड फुटपाथ पर ठेले लगाने वाले लोगों को ही हम लोग स्ट्रीट वेंडर्स कहते हैं।
आत्मनिर्भर भारत पैकेज में डिस्कॉम विशेष क्रेडिट सुविधा के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो नब्बे हजार करोड़ रुपए जो है डिस्कॉम विशेष क्रेडिट सुविधा के लिए जारी किया गया है। देश का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है देश का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा बन गया है। फेम इंडिया योजना के तहत देश में कितने चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे? तो 2636 स्टेशन जो है चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे और पहला चार्जिंग स्टेशन जो है दिल्ली में खोला जा चुका है। आरबीआई ने म्यूचुअल फंड के लिए कितनी राशि प्रदान की है? तो पचास हजार करोड़ रुपए जो है आरबीआई ने म्यूचुअल फंड के लिए जारी किया है। स्वच्छ भारत मिशन के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? तो बारह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए जो है बजट 2020 में स्वच्छ भारत अभियान के लिए जारी किया गया है। जम्मू कश्मीर के लिए बजट 2020-21 में आवंटित किया गया है तो कितना करोड़ रुपए आवंटित किया गया है? तो तीस हज़ार सात सौ सत्तावन करोड़ रुपए जो है जम्मू कश्मीर के लिए बजट 2020-21 में जारी किया गया है। बजट 2020 में कौशल विकास के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किया गया है? तो तीन हज़ार करोड़ रुपए जो है कौशल विकास के लिए जारी किया गया है। लोकसभा में 1 फरवरी 2019 को 2020 को पेश किए गए बजट के साथ लद्दाख में विकास कार्य होती कितने रुपए की बजट आवंटित किए जाने की घोषणा की गई है? तो पाँच हज़ार आठ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए जो है यहाँ पर लद्दाख लद्दाख के विकास के लिए जारी किया गया है। एक फरवरी 2020 को जो बजट पेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2020 में महिला बाल विकास क्षेत्र में पोषण के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो पैंतीस हज़ार छः सौ करोड़ रुपए जो है महिला बाल विकास के लिए जारी किया गया है। फोर्ब्स मैगजीन के मुताबिक कौन दुनिया की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट बन गई हैं? तो नाओमी ओसाका जो है सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट जो है बन गई हैं और ये जापान की हैं। देशों में एम एस एम इस देश में एम एस एम ई कर्ज के बोझ से दबे हुए व्यापारियों के लिए कितने करोड़ जो है ऋण की व्यवस्था की गई है? तो बीस हज़ार करोड़ रुपए की जो है ऋण की व्यवस्था की गई है। भारत सरकार ने बांस पर लगने वाली सीमा शुल्क को 10 प्रतिशत से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो 25 प्रतिशत जो है कर दिया है। भारत का कुल विदेशी ऋण जीडीपी का कितना प्रतिशत है? तो 20 प्रतिशत जो है कुल जीडीपी का है।
बजट 2020 में कौशल विकास के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा की गई है? तो 3000 करोड़ रुपए जो है कौशल विकास के लिए आवंटित करने की घोषणा की गई है। बजट 2020 में पर्यटन मंत्रालय को कितने करोड़ रुपए आवंटित किया गया है? तो 2500 करोड़ रुपए जो है बजट पर्यटन मंत्रालय को जारी किया गया है। बजट में अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए कितना रुपया आवंटित किया गया है? तो पचासी हजार करोड़ रुपए जो है अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति के लिए जारी किया गया है। बजट 2020 में संस्कृति मंत्रालय के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? तो 3150 करोड़ रुपए जो है संस्कृति मंत्रालय के लिए जारी किया गया है। भारत की पहली सोशल मीडिया ऐप कौन है? तो इलाई मेट्स जो है भारत की पहली सोशल मीडिया ऐप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएसएमई की नई परिभाषा के अनुसार 10 करोड़ इन्वेस्टमेंट और 50 करोड़ के टर्नओवर तक की कंपनियों को किस श्रेणी में रखा जाएगा? तो लघु उद्योग की श्रेणी में रखा जाएगा। 10 करोड़ का इन्वेस्टमेंट और 50 करोड़ का टर्नओवर। नेक्स्ट है, एमएसएमई की नई परिभाषा के अनुसार 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट और 5 करोड़ के टर्नओवर तक की कंपनियों को किस श्रेणी में रखा जाएगा? तो माइक्रो उद्योग की श्रेणी में रखा जाएगा। जहां पर 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट होगा और 5 करोड़ का टर्नओवर होगा वहां पर माइक्रो उद्योग जो है श्रेणी होगा। एमएस एमएसएमई की नई परिभाषा के अनुसार 20 करोड़ इन्वेस्टमेंट और 100 करोड़ के टर्नओवर तक की कंपनियों को किस श्रेणी में रखा जाएगा? तो मध्यम उद्योग की श्रेणी में रखा जाएगा। भारत का सकल फसल क्षेत्र कितना है? तो एक सौ छियानवे दशमलव पाँच मिलियन हेक्टेयर जो है भारत का सकल जो है फसल क्षेत्र है। विशुद्ध बोया गया क्षेत्रफल कितना है? तो एक सौ चार, एक सौ चालीस मिलियन हेक्टेयर जो है विशुद्ध बोया गया क्षेत्रफल है। और कुल खाद्यान्न उत्पादन 2019-20 के लिए कितना है? तो दो सौ पंचानवे दशमलव छः सात मिलियन टन जो है भारत का कुल खाद्यान्न उत्पादन है। रेट, रेपो रेट कितना है भारत का? तो रेपो रेट जो है 4% है और रिवर्स रेपो रेट जो है तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत है। मूडीज इन्वेस्ट इन्वेस्टर सर्विस ने 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने की अनुमान लगाई है? तो 0% जो है भारत की जीडीपी रहने की अनुमान लगाई है। किसने लगाया है? मूडीज इन्वेस्टर्स ने। विश्व बैंक के अनुसार भारत की जीडीपी एक दशमलव पाँच से दो दशमलव आठ फीसदी दो हज़ार बीस इक्कीस में रख सकती है। एडीबी बैंक के बैंक ने भारत की जीडीपी जो है 2020-21 के लिए चार फीसदी की है। वहीं I M I M F के अनुसार भारत की जीडीपी दो हज़ार इक्कीस बीस में पॉइंट नौ फीसदी रह सकती है दो हज़ार इक्कीस बीस में, दो हज़ार बीस इक्कीस में। फ्रेंच रेटिंग्स के अनुसार भारत की जीडीपी दो हज़ार बीस इक्कीस में जो है जीरो पॉइंट एट प्रतिशत रह सकती है। किसके अनुसार? फ्रेंच रेटिंग्स के अनुसार। वैश्विक ऊर्जा रिपोर्ट के अनुसार ऊर्जा की मांग में कितने प्रतिशत की गिरावट आने की उम्मीद है? तो कोविड नाइन्टीन के कारण जो है छः प्रतिशत गिरावट आने की उम्मीद है। मसाला ब्रांड में प्रवेश करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो देश का पहला राज्य केरल है। विश्व का सबसे बड़ा एलपीजी उपभोक्ता देश कौन बन गया है? तो भारत जो है विश्व का सबसे बड़ा एलपीजी उपभोक्ता देश है। आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020-21 में कौन सा राज्य बाजार से कर्ज लेने पर शीर्ष स्थान पर है? तो तमिलनाडु शीर्ष स्थान पर है। धान का समर्थन मूल्य कितना है? तो धान का समर्थन मूल्य अट्ठारह सौ अट्ठासी रुपये है या ए ग्रेड के लिए है, और अट्ठारह सौ अड़सठ रुपये जो है सामान्य धान के लिए है। uttar pradesh में मनरेगा मजदूरी कितनी है? तो दो सौ एक रुपये जो है मनरेगा मजदूरी है। दुनिया का पहला खेल इवेंट जो कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बाद शुरू किया गया है तो फुटबॉल लीग है। फुटबॉल लीग बुंदेसलीगा जो है पहला खेल इवेंट है। यूरोप में कोरोना वायरस से मुक्त होने वाला पहला देश कौन है? तो स्लोवेनिया जो है पहला देश बन गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन से संबंध समाप्त करने वाला हाल ही में कौन सा देश है? तो अमेरिका जो है पहला देश बन गया है। कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद यूरोप में चुनाव कराने वाला पहला देश कौन है? तो पहला देश जो है सर्बिया है। देश का पहला राज्य कौन है जो आई सी एम आर, आई सी एम आर से कोविड नाइन्टीन के लिए पुल परीक्षण की अनुमति प्राप्त कर लिया है? तो uttar pradesh पहला राज्य बन गया है। दो ग्यारह अप्रैल 2020 को किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन के लिए नवीन ब्लड प्लाज्मा थेरेपी की खोज की है? तो Shri Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology ने नवीन ब्लड प्लाज्मा की खोज की है। पुणे स्थित आधारकर अनुसंधान संस्थान द्वारा किस फल की उत्कृष्ट किस्म के ए आर आई पाँच सोलह विकसित की गई है? तो अंगूर की जो है उत्कृष्ट किस्म की यह विकसित किया गया है। दुनिया का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का क्या नाम है? तो स्पुतनिक फाइव जो है पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है। दुनिया के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को किस इंस्टीट्यूट ने विकसित किया है? तो गोमिया इंस्टीट्यूट ने विकसित किया है। दुनिया के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को किस देश ने विकसित किया है? तो रूस ने इसे विकसित किया है।
अप्रैल 2020 में कहां पर कोविड 19 के उपचार हेतु वाइटल नामक एक नया हार्ड प्रेशर वेंटिलेटर किसके द्वारा बनाया गया है? तो नासा के इंजीनियरों द्वारा बनाया गया है। सिप्ला कंपनी में कोविड 19 मरीजों के लिए उपचार हेतु कौन सी दवा बनाई है? तो सिप्रेमी दवा बनाई है। 22 अप्रैल 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत कोविड 19 आपात प्रक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली पैकेज के लिए कितने करोड़ रुपए जारी किए हैं? तो पंद्रह हजार करोड़ रुपए जो है जारी किए हैं। 29 जनवरी को इसरो ने भुवन पंचायत 3.0 लॉन्च किया है। यह क्या है? तो भुवन इसरो द्वारा संचालित एक उपग्रह एप्लीकेशन है। भारत के जी सेट थर्टी उपग्रह को कहाँ सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है? तो फ्रेंच गुयाना से जो है सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। 30 अप्रैल 2020 को पहली बार किस निजी क्षेत्र की अंतरिक्ष कंपनी का अंतरिक्ष यान द क्रू ड्रैगन दो अंतरिक्ष यात्रियों को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के लिए फ्लोरिडा स्थित कैनेडी अंतरिक्ष स्टेशन से रवाना हुआ है? तो स्पेस एक्स का यह जो है कंपनी है, उसी का यह निजी रॉकेट था। इस मिशन को जो है क्रू डेमो टू नाम दिया गया है। इसमें दो अंतरिक्ष यात्री रॉबर्ट वेनकेन और डगलस हर्ले जो है शामिल थे। स्पेस एक्स ने किस देश का पहला सैन्य उपग्रह एनालिसिस सेकंड लॉन्च किया है? तो दक्षिण कोरिया का जो है पहला सैन्य उपग्रह लॉन्च किया है। सबमरीन केबल कनेक्टिविटी किन दो द्वीपों को जोड़ने के लिए किया गया है? तो अंडमान और निकोबार को जोड़ने के लिए किया गया है। महिला वर्ग में सबसे अधिक दिनों तक अंतरिक्ष स्टेशन पर रहने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो क्रिस्टीना कोच पहली महिला बन गई हैं। मंगल ग्रह पर भेजा जाने वाला पहला मार्स हेलीकॉप्टर का क्या नाम है? तो इंजीन्यूटी पहला मार्स हेलीकॉप्टर है। लेबनान की राजधानी बेरूत में हाल ही में किस केमिकल में भीषण विस्फोट हुआ जिसका नुकसान 10 किलोमीटर दूर तक हुआ है? तो अमोनिया नाइट्रेट में जो है विस्फोट हुआ था। अगस्त माह में किस देश ने महात्मा गांधी के प्रति को अपने सिक्कों पर चित्रित करने का फैसला लिया है? तो ब्रिटेन ने ऐसा फैसला लिया है। ईरान सरकार ने चाबहार जाहेदान रेल परियोजना के निर्माण से किस देश को अलग कर दिया है? तो भारत को अलग कर दिया है। किस देश ने भारतीय सैनिकों के लिए युद्ध स्मारक बनाने की घोषणा की है? तो बांग्लादेश ने जो है युद्ध स्मारक बनाने की घोषणा की है। कॉकास 2020 रणनीति कमांड पोस्ट युद्धाभ्यास का आयोजन कहाँ होगा, जिसमें भारत भी हिस्सा ले रहा था लेकिन अब भारत हिस्सा नहीं ले रहा है? तो रूस में जो है कॉकाज 2020 रणनीति कमांड पोस्ट का युद्धाभ्यास हो रहा है। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री हसन दियाबा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो लेबनान के ये प्रधानमंत्री थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
भारतीय मूल की पहली महिला कौन है जिसने अमेरिका उपराष्ट्रपति उम्मीदवार के रूप में चुना गया है? तो कमला हैरिस जो है पहली भारतीय मूल की जो है महिला है, इन्हें जो है उपराष्ट्रपति उम्मीदवार के रूप में चुना गया है। दुनिया के शीर्ष कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में प्रथम स्थान पर कौन है? तो ड्वेन जॉनसन जो है प्रथम स्थान पर हैं। ओबीसी आयोग का कार्यकाल कितने समय के लिए बढ़ा दिया गया है? तो छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। रक्षा एवं विशेषण संस्थान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? रक्षा एवं विशेषण संस्थान का नाम बदलकर जो है मनोहर पारिकर जो है रखा गया है। राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्था का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो अरुण जेटली राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान रखा गया है। देश का पहला दिशा महिला पुलिस स्टेशन कहाँ पे खोला जाएगा? तो आंध्र प्रदेश में खोला जाएगा। जून में जारी टीबी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार देश के किस राज्य का प्रदर्शन सबसे अच्छा है? तो गुजरात का प्रदर्शन जो है सबसे अच्छा है। पोर्टल सत्यभामा किस क्षेत्र के लिए लॉन्च किया गया है? तो कोयला एवं खनन क्षेत्र के लिए लॉन्च किया गया है। किस दवा कंपनी ने भारत में पहली बार कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मौखिक रूप से निकाला है? तो पेवीफिराविर जो है यह दवा है और यह ग्लेनमार्गा ग्लेनमार्क जो है कंपनी है, इसी ने निकाला है। uttar pradesh सरकार ने बुंदेलखंड में जल संसाधन प्रबंधन के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इजराइल के साथ जो है किया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 87वां देश कौन बन गया है? तो निकारागुआ जो है बन गया है। संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सुरक्षा और पोषण रिपोर्ट के अनुसार साल 2019 में कितने प्रतिशत लोग कुल जनसंख्या से भूख से प्रभावित थे? तो 8.9 प्रतिशत लोग जो है भूख से प्रभावित थे। वंदे भारत मिशन के तहत अब तक कितने लाख भारतीयों को जुलाई तक स्वदेश लाया जा चुका है? तो एक दशमलव चार सात लाख भारतीयों को जो है लाया जा चुका है। आतंकवाद को धन उपलब्ध होने पर नजर रखने वाली वैश्विक संस्था एफ ए टी एफ ने किस देश को ग्रे सूची में बरकरार रखा है? तो पाकिस्तान को जो है ग्रे सूची में बरकरार रखा है। एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट कौन है? तो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के रीवा में जो है एशिया के सबसे बड़े सोलर प्लांट का उद्घाटन किया है। भारतीय नौसेना ने कितने भारतीय नागरिकों को स्वदेश वापस लाकर ऑपरेशन समुद्र सेतु पूरा कर लिया है? तो तीन हज़ार नौ सौ बानवे भारतीयों को जो है वापस लाकर यह ऑपरेशन पूरा कर लिया है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में रुबेला और मीजल्स जो है दोनों को खत्म करने वाले पहले दो देश कौन बन गए हैं? तो श्रीलंका और मालदीव जो है रुबेला और मीजल्स वायरस को ख़त्म करने वाले पहले दो देश बन गए हैं। बेरोजगारी से लड़ने के लिए भारतीय सेना ने मई माह में कौन सा स्कीम लॉन्च किया है? तो टूर ऑफ ड्यूटी जो है स्कीम लॉन्च किया है। चक्रवात अम्फान किन दो राज्यों के तटों से टकराया था? तो उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के तटों से टकराया था। इसका नाम थाईलैंड ने रखा है। भारत में अनलॉक फर्स्ट कब से कब तक जारी रहा है? तो 1 जून से 30 जून के बीच जारी रहा है। लेसेंट के रिपोर्ट के मुताबिक भारत में 5 साल से कम आयु के कितने प्रतिशत बच्चों की मौत का कारण बाल और मातृ कुपोषण है? तो अड़सठ प्रतिशत बच्चों का यह जो है कारण जो है बाल और मातृ कुपोषण है। नेक्स्ट है, चार धाम राजमार्ग विकास परियोजना के तहत चंबा सुरंग का उद्घाटन किसने किया है? तो नितिन गडकरी ने किया है। दिल्ली में भारतीय विवाद समाधान केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? तो ए के सीकरी ने किया है। भारत और मध्य एशिया के सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे का खिताब किस हवाई अड्डे को दिया गया है? तो केम्पेगौड़ा हवाई अड्डा जो है बंगलुरु हवाई अड्डा को यह दिया गया है। 22 अप्रैल को उच्चतम न्यायालय ने किस राज्य में अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों से एसटी के 100% आरक्षण को असंवैधानिक घोषित कर दिया है? तो आंध्र प्रदेश में कर दिया है। भारत सरकार ने ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु कितने समुद्र तटों का चयन किया है? तो 13 समुद्र तटों का चयन किया है। एम वेंकैया नायडू द्वारा तेलुगु अध्ययन हेतु स्थापित नए विशिष्टा केंद्र का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? तो नेल्लोर आंध्र प्रदेश में किया गया है। हाल ही में की गई सर्वे के मुताबिक भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में बाघों की संख्या 88 से बढ़कर 96 हो गई है? तो सुंदरवन में हो गई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए कौन से नए राजमार्ग की स्थापना की है? तो लिपुलेख दर्रा से कैलाश मानसरोवर की स्थापना की है। फरवरी माह में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो वाराणसी में किया गया है। असम का पहला शून्य अपशिष्ट वाला शहर कौन बन गया है? तो टिटिबोर जो है बन गया है। देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश जिसे संशोधित नागरिकता अधिनियम के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया है, तो पुदुचेरी जो है पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। आईएनएस केसरी ने मिशन सागर कितने दिनों में पूरा किया है? तो 49 दिनों में पूरा किया है। यूनाइटेड किंगडम ने 5G technology के लिए इंडिया सहित लोकतांत्रिक देशों का कौन सा क्लब बनाने का प्रस्ताव रखा है? तो डेमोक्रेटिक 10 कंट्री क्लब बनाने का प्रस्ताव रखा है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत की रैंक कितनी है? तो भारत की रैंक जो है 168वीं है। UNDP goodwill ambassador for the poor के लिए किसे नियुक्त किया गया है? तो एम नेत्रा को जो है यूएनडीएपी का goodwill ambassador for the poor नियुक्त किया गया है। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में देश में कोरोना वायरस के खत्म होने का ऐलान किया है। तो जेसिंडा अर्डर्न जो है न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री हैं। यूनिसेफ के अनुसार यमन में पाँच वर्ष से कम आयु के लगभग कितने मिलियन बच्चे कुपोषण का सामना कर रहे हैं? तो दो दशमलव चार मिलियन बच्चे जो है कुपोषण का सामना कर रहे हैं। कौन सा देश राष्ट्रमंडल का चौवनवां सदस्य देश बन गया है? तो मालदीव जो है बन गया है। फरवरी 2020 में दक्षिण अमेरिका के सबसे ऊंची चोटी एकांक गुआ पर पहुंचने वाली सबसे कम उम्र की लड़की कौन बन गई है? तो काम्या कार्तिकेयन बन गई है। विश्व की पहली महिला कौन है जिन्होंने हाल ही में महासागर के सबसे गहरे बिंदु तक पहुंचने में सफलता प्राप्त की है? तो कैथरीन सुआलिन जो है विश्व की पहली महिला बन गई हैं जिन्होंने सबसे गहरे बिंदु तक जो है जाने में सफलता प्राप्त की है। भारत कितने साल के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है? तो दो साल के लिए चुना गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो वाल्कन वाजकिर को चुना गया है। जर्मन बुक ट्रेड का पुरस्कार किसने जीता है? तो अमर्त्य सेन ने जीता है। किस देश ने व्यापार शस्त्र व्यापार संधि में शामिल होने का फैसला लिया है? तो चीन ने फैसला लिया है। विश्व में सभी लोगों ने विश्व के सभी लोगों ने चेचक से किस वर्ष तक आधिकारिक रूप से मुक्ति पा ली थी? तो 18 मई दो उन्नीस सौ अस्सी में पा ली थी। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम में राष्ट्रीय सद्भावना दूत के रूप में किस अभिनेत्री का कार्यकाल दो साल और बढ़ा दिया गया है? तो दिया मिर्जा का कार्यकाल और बढ़ा दिया गया है। रूस के किस नेता को द्वितीय विश्व युद्ध स्मारक पदक से सम्मानित किया है रूस ने? तो किम जोंग उनको जो है रूस ने द्वितीय विश्व युद्ध के स्मारक पद से सम्मानित किया है। विश्व व्यापार संगठन प्रमुख के पद से किसने अपने कार्यकाल से पहले इस्तीफा दे दिया है? तो रॉबर्टा एजोबोदो ने जो है विश्व व्यापार संगठन के प्रमुख से इस्तीफा दे दिया है। हरित ऊर्जा उपकरणों के आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है? तो तीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है। किस देश में प्रवासी कोटा बिल का मसौदा पास हुआ है जिससे आठ लाख भारतीयों को वहां से वापस आने का खतरा बन गया है? तो कुवैत में यह जो है पारित हुआ है। भारत में डीकार्बनाइजिंग परिवहन परियोजना की शुरुआत किसकी सहयोग से किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय परिवहन फंड के सहयोग से किया गया है। युक्ति 2.0 का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उच्च शिक्षा संस्थानों से कई बेहतरीन समाधानों की पहचान के लिए युक्ति पोर्टल 2.0 लॉन्च किया गया है। प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन है? तो मुंबई सबसे महंगा शहर है। विश्व का सबसे महंगा शहर हांगकांग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार भारत में एशियाई शेरों की आबादी में कितने प्रतिशत की रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई है? तो 29% की वृद्धि दर्ज की गई है। सहकार मित्र योजना क्या है? यह योजना आत्मनिर्भर भारत की एक पहल है जो एक इंटर्नशिप कार्यक्रम है। यह कार्यक्रम देश के युवाओं से संबंधित है। <clears throat> कैप्टन अर्जुन रोबोट किस सुरक्षा बल द्वारा लॉन्च किया गया है? तो रेलवे सुरक्षा बल द्वारा लॉन्च किया गया है। बिमल जुल्का समिति किससे संबंधित है? फिल्म मीडिया इकाइयों के युक्तिकरण से यह संबंधित है। आयुष मंत्रालय के तहत भारतीय चिकित्सा और होम्योपैथी के लिए किस आयोग की स्थापना की गई है? तो फार्माकोपियो आयोग की स्थापना की गई है। टुलिप इंटर्नशिप कार्यक्रम क्या है? तो टुलिप इंटर्नशिप कार्यक्रम जो है यह इंजीनियरिंग स्नातकों के लिए एक इंटर्नशिप कार्यक्रम है। इसके तहत इंजीनियरिंग स्नातकों को भारत के 100 स्मार्ट शहरों में और 4400 से अधिक शहरी स्थानीय निकायों में काम करने का मौका मिलेगा। जून माह में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2012 से वर्ष 2019 के बीच भारत में कितने बाघों की मृत्यु हो गई है? तो 750 बाघों की मृत्यु हो गई है। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में हुआ है। जून माह में किस मंत्रालय द्वारा जया जेटली टास्क फोर्स का गठन किया गया है? तो केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा किया गया है। कोलकाता ट्रस्ट पोर्ट की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ के अवसर पर इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा गया है। कौन सा राज्य एकीकृत वाहन पंजीकरण लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो मध्य प्रदेश बन गया है। रूस में संविधान संशोधन के तहत वर्तमान राष्ट्रपति कब तक रूस के राष्ट्रपति बने रहेंगे? तो 2036 तक जो है बने रहेंगे। फिनलैंड में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रवीश कुमार को नियुक्त किया गया है। बाफ्टा के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कृष्णेंदु मजुमदार को नियुक्त किया गया है। ब्रिटेन में भारत का नया उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो गायत्री आई कुमार को नियुक्त किया गया है। डब्ल्यूटीओ में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ब्रिजेंद्र नवनीत को जो है नियुक्त किया गया है। विश्व बैंक में ईडी के वरिष्ठ सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो राजीव टोपने को नियुक्त किया गया है। रोमानिया में अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राहुल श्रीवास्तव को जो है नियुक्त किया गया है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत की रैंक कितनी है? तो भारत की एक सौ अड़सठवीं रैंक है। स्विस बैंकों में जमा पैसों के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो भारत सतहत्तरवें स्थान पर है। फिलीपींस में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो शंभू एस कुमारन को नियुक्त किया गया है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम में राष्ट्रीय सद्भावना दूत के रूप में किस अभिनेत्री का कार्यकाल दो साल और बढ़ा दिया गया है? तो दिया मिर्जा का कार्यकाल और दो साल और बढ़ा दिया गया है। नाइजर में भारत के नए राजदूत के रूप में राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पी के नायर को जो है नियुक्त किया गया है। जलवायु परिवर्तन के लिए विश्व बैंक के प्रैक्टिस मैनेजर के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रभास झा को नियुक्त किया गया है। तेरह मई 2020 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? तो भारत जो है चौहत्तरवां स्थान प्राप्त है। अप्रैल 2020 में फ्रांस स्थित रिपोर्टर्स विदाउट वंडर्स द्वारा वार्षिक विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। विश्व स्वतंत्रता रिपोर्ट के अनुसार भारत की स्थिति क्या है? तो भारत का स्थिति जो है एक सौ चौवालीसवां स्थान पर है एक सौ तिरपन देशों की सूची में। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? तो भारत को चालीसवां स्थान प्राप्त है। डूइंग बिजनेस रिपोर्ट 2019 के मुताबिक भारत किस पायदान पर है? तो भारत जो है तिरसठवें स्थान पर है। ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान छिहत्तरवां है। विश्व का सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता देश कौन है? तो अमेरिका विश्व का सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता देश है। बौद्धिक संपदा सूचकांक भारत किस स्थान पर है? तो भारत चालीसवें स्थान पर है। ओपन बजट इंडेक्स में भारत कितने स्थान पर है? तो भारत तिरपनवें स्थान पर है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत कितने स्थान पर है? तो भारत जो है एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान छिहत्तरवां है। आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो विवेक देव राय हैं। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत कितने स्थान पर है? तो भारत जो है एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप हब कौन है? तो भारत विश्व का सबसे बड़ा स्टार्टअप हब बन गया है। एफडीआई निवेश 2020 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है नौवें स्थान पर है। जून माह में जारी रिपोर्ट के अनुसार खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत में प्रथम स्थान वाला राज्य कौन है? तो गुजरात प्रथम स्थान वाला राज्य है। एडीबी के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अशोक लवासा को नियुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा प्राधिकरण के पहले चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इंजेती श्रीनिवास को नियुक्त किया गया है। वैश्विक रियल्टी पारदर्शिता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत चौंतीसवें स्थान पर है। सेल के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो शोभा मंडल को नियुक्त किया गया है। धन प्रेषण के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो भारत पहले स्थान पर है। विश्व व्यापार संगठन में भारत का राजदूत कौन है? तो भारत के राजदूत ब्रजेंद्र नवनीत हैं। विश्व प्रतिस्पर्धी सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है तिरालीसवें स्थान पर है। भारत सबसे बड़े सौर ऊर्जा व्यापार बाजार के मामले में किस स्थान पर है? तो भारत पहले स्थान पर है। हाल ही में इस्पात मंत्रालय के नए सचिव का कार्यभार किसने संभाला है? तो प्रदीप कुमार ने संभाला है। न्यू डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष कौन है? तो मार्कोस ट्राइजो जो है न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष हैं। भ्रष्टाचार धारणा में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है अस्सीवें स्थान पर है। विश्व प्रतिभा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत अस्सीवें स्थान पर है। ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है इक्यानवे फिफ्टी वनवें स्थान पर है। एडीबी के अध्यक्ष कौन है? तो मासात्सुगु असाकावा जो है एडीबी के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। फिक्की के नए अध्यक्ष कौन हैं? तो संगीता रेड्डी जो है फिक्की के नए अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दिलीप उम्मेन को नियुक्त किया गया है। विश्व बैंक समूह के नए मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? तो कार्मेन रेनहार्ट को नियुक्त किया गया है। भारत दुनिया में कार्बन स्टॉक के मामले में किस स्थान पर है? तो आठवें स्थान पर है। केंद्रीय विद्युत ऊर्जा सूचकांक 2019 में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले तीन राज्य कौन हैं? तो हरियाणा, केरल और कर्नाटक जो है केंद्रीय विद्युत ऊर्जा सूचकांक में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं। आत्मनिर्भर भारत अभियान क्या है? तो माननीय प्रधानमंत्री मोदी ने 12 मई 2020 को आत्मनिर्भर भारत अभियान योजना की घोषणा की है। इस योजना के तहत वोकल फॉर लोकल का नारा दिया गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने 20 लाख करोड़ राहत पैकेज की घोषणा इस योजना के तहत की है, जो देश के कुल जीडीपी का 10 प्रतिशत है। यह योजना भारत की आर्थिक व्यवस्था को सुचारू करने के लिए भी महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना क्या है? वित्त मंत्री ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत एक दशमलव सात जीरो लाख करोड़ रुपए के पैकेज की वित्तीय सहायता पेश की है। इस योजना के तहत कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने वाले लगभग 22 लाख स्वास्थ्य कर्मियों को 50 लाख की स्वास्थ्य सीमा कवर प्रदान किया जाएगा। पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना क्या है? इससे 80 करोड़ व्यक्तियों को अर्थात भारत की दो तिहाई जनसंख्या को इस योजना के तहत कवर किया जाएगा। इस योजना के तहत हर महीने पाँच किलो गेहूं या चावल और एक किलो चना प्रति व्यक्ति के हिसाब से दिया जाएगा। शुरुआती दौर में यह योजना सिर्फ तीन महीनों के लिए लागू था, लेकिन अब इसे नवंबर माह के अंत तक चलाया जाएगा। पीएम गरीब कल्याण योजना के तहत जो है अगले सितंबर माह तक उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त सिलेंडर गैस वितरित किया जाएगा। इस तरह कुल भारत में आठ करोड़ लोगों को मुफ्त गैस सिलेंडर वितरित किया जाएगा। पीएम गरीब कल्याण योजना के तहत 1 अप्रैल 2020 से मनरेगा मजदूरी जो है बीस रुपये बढ़ा दी जाएगी, जिससे कुल भारत में बासठ करोड़ लोग लाभान्वित होंगे। इस तरह मनरेगा मजदूरी जो है दो सौ दो रुपये हो जाएगी। पहले मनरेगा मजदूरी जो है एक सौ बयासी रुपये थी। इस योजना के तहत लगभग तीन करोड़ वरिष्ठ नागरिक, विधवा और दिव्यांगजन को जो है एक हज़ार रुपये अनुग्रह राशि के रूप में उनके खाते में डाला जाएगा। इस योजना के तहत स्वयं सहायता समूह के द्वारा दी जाने वाली जमानत मुक्त ऋण 10 लाख से बढ़ाकर जो है 20 लाख कर दी गई है। किसके तहत? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। प्रधानमंत्री जनधन योजना क्या है? तो 28 अगस्त 2020 को सफलतापूर्वक छः साल पूरे कर लिए है। किसने? तो प्रधानमंत्री जनधन योजना ने। इस योजना के तहत जो है तिरसठ प्रतिशत ग्रामीण जनधन खाते खोले गए हैं और पचपन दशमलव दो प्रतिशत जो है महिला जनधन खाते खोले गए हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन क्या है? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत 15 अगस्त 2020 के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। इस मिशन का मुख्य उद्देश्य राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन के तहत प्रत्येक भारतीय को एक विशिष्ट पहचान पत्र दिया जाएगा, जिसमें विशिष्ट पहचान पत्र का एक यूनिक कोड होगा, जिसमें उस व्यक्ति के पुराने सभी जांच रिपोर्ट मेडिकल को उपलब्ध कराई जाएगी, दवाएं और उसमें क्या-क्या ट्रीटमेंट हुआ था सभी रिपोर्ट उपलब्ध होगा, जिससे रोगी का इलाज करने में आसानी होगा। नेक्स्ट है अमृत योजना। अमृता योजना के कार्यान्वयन में उड़ीसा प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। अभी अमृता योजना पर जो है नीति आयोग ने अपना रिपोर्ट जारी किया है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य एक बुनियादी ढांचा स्थापित करना है जो मजबूत सीवेज सुनिश्चित करता है। आयुष्मान भारत योजना क्या है? तो आयुष्मान भारत योजना के तहत हेल्थ केयर सर्विसेज का लाभ उठाने वाले लोगों की संख्या जो है आठ दशमलव आठ करोड़ पहुंच गई है। आयुष्मान भारत योजना के तहत 1 जुलाई 2020 तक उपचार प्रदान करने वाले सेंटरों की संख्या जो है इकतालीस हज़ार सात सौ नब्बे थी। गरीब कल्याण रोजगार अभियान, इस योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से गांव तेलिहार, ब्लॉक बेलदौर, जिला खगड़िया, बिहार से किया है। इस योजना के तहत जो है पचास हजार करोड़ रुपए जो है खर्च किए जाएंगे। यह रोजगार अभियान भारत के कुल छह राज्यों बिहार, uttar pradesh, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा और झारखंड में लागू किया जाएगा, जिसके तहत जो है 125 दिनों तक रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। इस अभियान के तहत सबसे ज़्यादा बिहार के बत्तीस जिलों में इसे लागू किया गया है। इसके बाद uttar pradesh के इकतीस जिलों में लागू किया गया है।
भारत सरकार ने शहरी क्षेत्रों में वनावरण बढ़ाने के उद्देश्य से किस कार्यक्रम को शुरू किया है? तो नगर फर्स्ट शहरी कार्यक्रम को शुरू किया है। इस कार्यक्रम के द्वारा जो है देश भर के 200 निगम और शहरों के साथ काम किया जाएगा। पीएम स्वनिधि योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने इस योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत जो है स्ट्रीट वेंडर्स को दस हज़ार तक के ऋण प्रदान किया जाएगा, जिससे वह अपने कामकाज को फिर से शुरू कर सकेंगे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, इस योजना का शुभारंभ 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा गोरखपुर में किया गया था। इस योजना के तहत छोटे एवं सीमांत किसानों के परिवारों को चिन्हित किया गया है, जिसके तहत उनको प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये जो है आर्थिक सहायता प्रदान किया जाएगा। यह छः हज़ार रुपये जो है चार चार माह के अंतराल पर तीन तीन किस्तों में प्रति किस्त में दो हज़ार रुपये के रूप में प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तहत जो है पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए जारी किया गया है। One nation one ration card योजना, इस योजना को 30 जून 2020 तक पूरे देश में लागू कर दिया गया है। वर्तमान समय में कुल 26 राज्यों में इसे लागू किया गया है। इस योजना के अंतर्गत देश में रहने वाले किसी भी नागरिक का एक ही राशन कार्ड होगा तथा साथ ही वह कहीं भी रह रहा हो उसे वहीं पर जो है सरकारी राशन दुकान से राशन उपलब्ध हो जाएगा। अटल भूजल योजना 25 दिसंबर 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर अटल भूजल योजना का शुभारंभ किया है। इस योजना के तहत जो है 6000 करोड़ रुपए जो है बजट पास किया गया है। इस योजना का उद्देश्य सात राज्यों गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, uttar pradesh में प्राथमिकता की पहचान वाले क्षेत्रों में सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से भूजल प्रबंधन में सुधार लाना है। केंद्र सरकार ने 2024 तक देश के प्रत्येक घर में पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट है गोवा को जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो गोवा को चार वस्तुओं में जीआई टैग प्रदान किया गया है। एक भोजन के रूप में, खाद्य पदार्थ के रूप में खाजे को, और मसालेदार हरमल मिर्च को कृषि के क्षेत्र में, मिंदोली केले को भी कृषि के रूप में, और खोला मिर्च को भी कृषि के रूप में जो है जीआई टैग प्रदान किया गया है। सोहराई खोवर पेंटिंग को जो है अभी हाल ही में झारखंड का हैंडीक्राफ्ट के रूप में जो है इसे प्रदान किया गया है। तेलंगाना का जो है तेलंगाना रूमाल, तेलिया रूमाल को जो है जीआई टैग प्रदान किया गया है। तेल, तेलिया रूमाल का जो मुख्य जो इसका मुख्य विशेषता है कि इसमें जो है गिंगोली तेल की जो है महक आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरखपुर के टेराकोटा को, गोरखपुर जो है uttar pradesh में है, गोरखपुर के टेराकोटा को जो है जीआई टैग प्रदान किया गया है। गोरखपुर टेराकोटा के मामले uttar pradesh के लक्ष्मी टेराकोटा मूर्तिकला केंद्र द्वारा आवेदन दायर किया गया था। किसके द्वारा? तो लक्ष्मी टेराकोटा मूर्तिकला केंद्र द्वारा जीआई टैग प्राप्त करने के लिए आवेदन किया गया था। नेक्स्ट है, कारीगरों द्वारा डिजाइन किए गए टेराकोटा काम की जो है एक हज़ार से अधिक किस्में बनाई जाती हैं। कहाँ पर? गोरखपुर के uttar pradesh में। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार निर्यात तैयारी इंडेक्स 2020 में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो गुजरात प्रथम स्थान पर है। मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण प्रदान ऋण देने की सूची में सबसे ऊपर कौन सा राज्य है? तो तमिलनाडु है। वर्ष 2020 में स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार भारत सबसे स्वच्छ शहर होने का दर्जा किसे प्राप्त है? इंदौर को प्राप्त है। नीति आयोग के आकांक्षी जिलों में की सूची में प्रथम स्थान पर किस जिले को दिया गया है? तो बीजापुर जो है छत्तीसगढ़ का यह जिला है। सातवीं विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2020 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है एक सौ चौवालीसवें स्थान पर है। प्रथम स्थान पर फिनलैंड है। 2020 हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो जापान प्रथम स्थान पर है। 2019 के लोकतंत्र सूचकांक भारत किस स्थान पर? भारत इक्यावनवें स्थान पर है। 2019 भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है अस्सीवें स्थान पर है। संयुक्त भारत संयुक्त राष्ट्र रिपोर्ट के अनुसार स्थिरता सूचकांक में किस स्थान पर है? तो भारत जो है सतहत्तरवें स्थान पर है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है एक सौ अड़तीसवें स्थान पर है। प्रथम स्थान पर अफगानिस्तान है। Ease of doing business index 2020 में भारत किस स्थान पर? तो भारत जो है तिरसठ तिरसठवें स्थान पर है। प्रथम स्थान पर न्यूजीलैंड और दूसरे स्थान पर सिंगापुर है। पासिंग एक्सरसाइज किन दो देशों की न्यू किन दो देशों की सेनाओं के बीच जो है अभी हाल ही में संचालित किया गया है? तो भारत और अमेरिका के बीच जो है यह युद्धाभ्यास पासिंग संपन्न हुआ है। इस युद्धाभ्यास में जो है युद्धपोत निमित्ज ने भाग लिया है। निमित्ज जो है यूएस नेवी का एक युद्ध पोत है। भारतीय सशस्त्र बलों ने 15 से 16 जुलाई के बीच जो है ध्रुवस्त्र एंटी गाइडेड मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। ध्रुवस्त्र एंटी गाइडेड मिसाइल जो है नाग मिसाइल का एक लेटेस्ट वर्जन है। यह जो है भूल जाओ दागो और भूल जाओ प्रणाली पर काम करता है। भारत ने कितने नए लड़ाकू विमानों को खरीद रहा है? तो भारत जो है 33 नए लड़ाकू विमानों को खरीद रहा है, जिसमें से इक्कीस मिग ट्वेंटी नाइन है और 12 सुखोई है। यह समझौता जो है ती अड़तीस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए में रसिया से किया गया है। इनोवेटर्स और स्टार्टअप्स के लिए डेयर टू ड्रीम 2.0 प्रतियोगिता किसने लॉन्च किया है? तो डीआरडीओ ने यह प्रतियोगिता लॉन्च किया गया है। यह प्रतियोगिता 27 जुलाई 2020 को जो है पूर्व राष्ट्रपति और विख्यात वैज्ञानिक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की पुण्यतिथि के अवसर पर लॉन्च किया गया है। इसमें प्रथम विजेता को जो है एक लाख रुपए इनाम राशि और द्वितीय विजेता को पचास हजार रुपये इनाम राशि प्रदान की जाएगी। अजय वॉरियर 13 से 25 फरवरी 2020 के मध्य जो है ब्रिटेन के सेलिसबरी में भारत और ब्रिटेन की सेनाओं का संयुक्त अभ्यास जो है अरे अजय वॉरियर संपन्न हुआ है। इस संयुक्त अभ्यास में दोनों देशों की सेनाओं के 120 सैनिक शामिल थे। शहरी और अर्धशहरी क्षेत्रों में आतंकवादियों के परिचालन से निपटने के लिए संयुक्त परीक्षण जो है यह अजय युद्धाभ्यास किया गया है। क्यों किया गया है? तो शहरी क्षेत्रों में आतंकवादियों के परिचालन से निपटने के लिए जो है भारत और ब्रिटेन के सैनिकों के बीच जो है अजय वारियर युद्धाभ्यास किया गया है। नेक्स्ट है, किस देश की रॉयल एयरफोर्स के बीच जो है संयुक्त युद्धाभ्यास के बीच भारतीय वायुसेना युद्धाभ्यास इंद्रधनुष के पांचवें संस्करण का आयोजन वायुसेना स्टेशन हिंडन पर किया गया है। तो यूनाइटेड किंगडम का जो है यूनाइटेड किंगडम का royal force air force royal air force और भारत की वायुसेना के बीच जो है स्टेशन हिंडन पर यह युद्धाभ्यास इंदिरा इंद्रधनुष युद्धाभ्यास का पांचवां संस्करण किया गया है। किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सहयोग कजिन 2020 चेन्नई तट पर आयोजित हुआ है? तो भारत और जापान के बीच जो है यह युद्धाभ्यास किया गया है। 11 फरवरी 2020 को एलसीए नेवी तेजस की आईएनएस विक्रमादित्य पर प्रथम सफल लैंडिंग हुई है। इसका विकास किसके द्वारा किया गया है? तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा किया गया है। ईरान, रूस और चीन के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास कहाँ पर शुरू हुआ है? तो हिंद महासागर और ओमान की खाड़ी में हुआ है। 1 से 14 दिसंबर 2019 के बीच भारत एवं श्रीलंका की सेनाओं के बीच मित्र शक्ति का सातवां संस्करण कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो औध सैन्य स्टेशन पुणे में महाराष्ट्र में आयोजित हुआ है। 17 से 21 नवंबर 2019 के मध्य किन दो देशों की सेनाओं के बीच संयुक्त द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास जायर अल बहर 2019 आयोजित हुआ है? तो भारत एवं कतर में यह भारत और कतर की सेनाओं के बीच हुआ है। यह दोहा में आयोजित हुआ है। 13 से 21 नवंबर 2019 के मध्य भारत और किन देशों की संयुक्त त्रिसेवा मानवीय सहायता एवं आपदा राहत अभ्यास टाइगर ट्रायम्फ 2019 आयोजित किया गया है? तो अमेरिका और भारतीय सेना के बीच जो है आयोजित किया गया है। भारत और किस देश के बीच सहयोग कजिन युद्ध अभ्यास जनवरी 2020 में आयोजित हुआ है? तो जापान और भारत के बीच संपन्न हुआ है। सूर्य किरण युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच संपन्न होता है? तो भारत और नेपाल के थल सेना के बीच संपन्न हुआ है। यह 3 से 16 दिसंबर 2019 के बीच साल झंडी नेपाल में संपन्न हुआ है। हैंड टू हैंड युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो भारत और चीन सेना के बीच आयोजित होता है। यह दिसंबर 2019 में मेघालय में आयोजित किया गया था। डस्ट लीग अभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच होता है। यह जो है 4 से 13 नवंबर 2019 के बीच जो है ताशकंद उज्बेकिस्तान में आयोजित हुआ था। अभ्यास शक्ति युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो भारत और फ्रांस के बीच जो है यह आयोजित होता है। धर्म गार्जियन युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो भारत और जापान के बीच जो है आयोजित होता है। वज्र प्रहार युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और अमेरिका के बीच जो है यह आयोजित होता है। शून्य मैत्री युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और जापान के बीच होता है। नोमोडिक एलिफेंट युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और मंगोलिया के बीच जो है यह होता है। गरुड़ युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और फ्रांस के बीच होता है। युद्धाभ्यास कोंकण किन दो देशों के बीच होता है? तो भारत और ब्रिटेन के बीच होता है। युद्धाभ्यास मालाबार किन तीन देशों के बीच आयोजित होता है? तो भारत, जापान और यूएसए के बीच जो है आयोजित होता है। कारपोरेट युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो भारत एवं थाईलैंड के बीच आयोजित होता है। सिलनेक्स युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो भारत एवं श्रीलंका के बीच आयोजित होता है। मिलन युद्धाभ्यास किन किन देशों के बीच संपन्न हुआ था? तो यह जो है बहुपक्षीय देशों के बीच संपन्न हुआ था और यह मार्च 2020 में हुआ था। संप्रीति युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच की थल सेनाओं के बीच आयोजित होता है? तो भारत एवं बांग्लादेश की सेनाओं के बीच होता है। यह जो है अंतिम बार उमरई मेघालय में इसका संयोजन इस युद्धाभ्यास आयोजित हुआ था। अभ्यास इंद्र किन दो देशों के बीच होता है? तो अभ्यास इंद्र जो है भारत और रूस सेनाओं के बीच जो है हुआ है। यह अंतिम बार जो है 10 से 19 दिसंबर 2019 के मध्य जो है झांसी के बबीना और पुणे में संपन्न हुआ था। साल 2020 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार किसने जीता है? तो मेरी के लुकास और रिजनेवेल्ड जो है जीता है। मेरी के लुकास रिजनेवेल्ड जो है डच लेखक हैं।
साल 2020 का स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार किसने जीता है? तो एनआईसीएल कंपनी ने जीता है। खोजी पत्रकारिता के लिए किस Asian college of the journalism ने अवार्ड 2019 किसे प्रदान किया गया है? तो पत्रकार नितिन शेट्टी और शिव सहाय सिंह को जो है खोजी पत्रकारिता के लिए एशियन कॉलेज ऑफ जर्नलिज्म का अवार्ड दिया गया है। हाल ही में गुस्तावे अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो आदित्य आदित्य जो है ये सोलर पैनल से चलने वाला एक नौका है, इसको प्रदान किया गया है। सिंगापुर में किसे राष्ट्रपति पुरस्कार सम्मानित किया गया है? सिंगापुर के राष्ट्रपति पुरस्कार से तो भारतीय मूर्ति भारतीय मूर्ति की मूल की जो है कला नारायण स्वामी को प्रदान किया गया है। मानवता के लिए किसे गुलबेकियन पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ग्रेटा थुम्पबर्ग को प्रदान किया गया है। 2020 नेशनल मंडेला पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो मोरिसाना कायट और मरियाना वरिद नाइनिस को प्रदान किया गया है। CPJ international press freedom award 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो बांग्लादेश के शहीद दुल आलम, ईरान के मोहम्मद मोसेद, नाइजीरिया के डापो ओला रुनायोमी और रूस के स्वेतलाना प्रोकोपयावा को दिया गया है। 2020 ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो एन चंद्रशेखरन और जिम ताइक्लेट को प्रदान किया गया है। 2020 infra business leader of the year पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो वेद प्रकाश दुदेजा को प्रदान किया गया है। ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो सचिन अवस्थी को किया जाएगा। मोहन बगान रत्न से किसे सम्मानित किया गया है? तो गुरु बख्श सिंह और प्लस नंदी को प्रदान किया गया है। 2020 के वान कर्मन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो के सिवन को सम्मानित किया गया है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो केजंग डी थोंगडोंग को प्रदान किया गया है। यूनिफिल का पर्यावरण पुरस्कार किसने जीता है? तो भारतीय बटालियन ने जीता है। पहले पीसी महालनोबिस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो पूर्व गवर्नर श्री रंगराजन को सम्मानित किया गया है। साल 2020 का ई पंचायत पुरस्कार किसने जीता है? तो हिमाचल प्रदेश ने जीता है। जर्मन बुक ट्रेड का शांत पुरस्कार किसे दिया गया है? अमृत सेन को दिया गया है। वर्ल्ड फूड अवार्ड 2020 किसे प्रदान किया जाएगा गया है? तो भारतीय अमेरिकी मूल के जो है रत्नलाल ये वैज्ञानिक इनको दिया गया है। GM Hiranandani memorial rolling trophy 2020 किसे प्रदान किया गया है? अक्षय कुमार को दिया गया है। अक्षय कुमार अभिनेता ये वाले नहीं हैं, अक्षय कुमार जो है लेफ्टिनेंट हैं। एबल पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो हिलेल फुरस्टेनबर्ग और जो है गेगेरी मार्गुलिस को प्रदान किया गया है। जून माह में नासा द्वारा नासा विशिष्ट सेवा पदक से किसे सम्मानित किया गया है? रंजीत कुमार को किया गया है। जून माह में किसे medal of the order of Australia सम्मानित किया गया है? शोभा शेखर को किया गया है। उनतीस मई को वर्ष दो हज़ार उनतीस मई को वर्ष 2019 के लिए UN military gender advocate of the year award प्रदान करने की घोषणा किसे की गई है? तो मेजर सुमन गुवानी को जो है UN military gender advocate of the year जो है 2019 प्रदान किया गया है। रूस द्वारा किसे द्वितीय विश्व युद्ध मेडल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उनको दिया गया है। 11 मई 2020 को कौन भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी फ्रेड कप हार्ड अवार्ड 2020 जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं? तो सानिया मिर्जा पहली बन गई हैं। मई 2020 में किसे वर्ष 2020 के young career award in nano science and technology सम्मानित किया गया है? तो आईआईटी मुंबई के प्रोफेसर सौरभ लोढ़ा को किया गया है। मई 2020 को <clears throat> वर्ष 2020 के लिए पुलित्जर पुरस्कार की घोषणा की गई है। इस वर्ष फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में किन तीन भारतीय फोटोग्राफरों को यह पुरस्कार प्रदान की जाने की घोषणा की गई है? तो चन्नी आनंद, मुख्तार खान और यासीन डार को जो है पुलिस पुलित्जर पुरस्कार जो है अवार्ड दिया गया है। अप्रैल 2020 में किसे जापान के प्रतिष्ठित निक्कोई एशिया पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो डॉक्टर थलप्पिन प्रदीप को प्रदान किया गया है। वर्ष 2020 का श्री ओम प्रकाश भसीन पुरस्कार 2019 किसे प्रदान किया गया है? तो प्रोफेसर असद उल्लाह खान को प्रदान किया गया है। वर्ष 2020 का किसे UNESCO Guillermo Cano world press freedom award प्रदान की जाने की घोषणा की गई है? तो कोलंबिया के प्रसिद्ध खोजी पत्रकार जीनत वेडोया लिभा को दिया जाएगा। किस राज्य को 2 जनवरी 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी में कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो आंध्र प्रदेश को प्रदान किया गया है। किस राज्य ने गेहूं उत्पादन में कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया है? तो बिहार ने प्राप्त किया है। किस राज्य को चावल उत्पादन में कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है? पंजाब को प्रदान किया गया है। किस राज्य को कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी फर्स्ट में प्रशस्ति पुरस्कार प्रदान किया गया है? uttar pradesh को दिया गया है। किस राज्य को दलहन उत्पादन में कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो मध्य प्रदेश को किया गया है। वर्ष 2020 को बासठवें ग्रेमी अवार्ड्स में किसे album of the year award प्रदान किया गया है? तो गीतकार बिल्ली एलिस को प्रदान किया गया है। ग्रेमी अवार्ड में किसे रिकॉर्ड ऑफ द ईयर का अवार्ड प्रदान किया गया है? तो वेड बॉय बिली एलिस को प्रदान किया गया है। ग्रेमी अवार्ड में किस सॉन्ग को सॉन्ग ऑफ द ईयर का पुरस्कार प्रदान किया गया है? बैड गाय को प्रदान किया गया है।
Deutsche Welle freedom of speech 2020 के लिए किसे चुना गया है? सिद्धार्थ वरदराजन को चुना गया है। वर्ष 2019 का उनतीसवां जीडी बिरला पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? प्रोफेसर रूप मलिक को की गई है। तीन मई 2020 को किसे पुलित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो डबलिन के प्रसिद्ध आर्किटेक्टर याओन फारेल एवं शैली के शैली मैक नमासा को प्रदान किया जाएगा। छह फरवरी को किसे राष्ट्रपति द्वारा अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा? तो किया गया है तो डॉक्टर एन एस धर्मसत्तू को किया गया है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए किस राज्य को पहला पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो मध्य प्रदेश को किया गया है। तिरसठवां बाफ्टा पुरस्कार में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार प्रदान किया गया है? जोकर जोक्विन को फिनिक्स को प्रदान किया गया है। 2019 का टाइम्स पर्सन ईयर 2019 किसे चुना गया है? तो ग्रेटा थुम्पबर्ग को चुना गया है। ग्रेटा थुम्पबर्ग जो है जलवायु परिवर्तन कार्य करती हैं। 2019 में उनतीसवां सरस्वती सम्मान पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार वासुदेव मोही को जो है प्रदान किया गया है। 14 फरवरी 2020 को किससे पहले M Venkaiah Naidu national award से सम्मानित किया गया है? तो प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन को यह हरित क्रांति के जनक थे, इनको प्रदान किया गया है। वर्ष 2020 के लिए किस को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन का पुरस्कार व्यक्तिगत श्रेणी में दिया गया है? तो कुमार मुन्नन सिंह को प्रदान किया गया है। 2021 खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो हरियाणा करेगा। Hungary grand prix 2020 formula one world championship award किसने जीता है? तो लुइस हैमिल्टन ने जीता है। आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? 2022 तक। डेकर युवा ओलंपिक को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? 2026 तक कर दिया गया है। फीफा महिला विश्व कप 2023 की संयुक्त मेजबानी कौन से दो देश करेंगे? तो न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया करेंगे। हाल ही में किसने आईसीसी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? शशांक मनोहर ने दे दिया है। हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो महाराष्ट्र में किया जाएगा। महिला एशिया कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत करेगा। सातवें आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने किस देश को पराजित करके जीता है? भारत को जीता है, पराजित करके जीता है। 9 फरवरी 2020 को आयोजित अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 किस देश ने पहली बार जीता है? तो बांग्लादेश ने जीता है, भारत को हराकर। हाल ही में फीफा द्वारा जारी रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो बेल्जियम प्रथम पर है। कतर में आयोजित कतर ओपन 2020 टेनिस प्रतियोगिता का खिताब किसने जीता है? तो आंद्र रुबलेव ने, ये रूस के हैं, इन्होंने जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में महिला एकल वर्ग का खिताब अमेरिका की सोफिया केनिन ने किसे पराजित कर जीता है? तो गार्बिने मुगुरुजा, ये स्पेन की हैं, इनको हराकर जीता है।
ये था हमारा समीक्षा अधिकारी 2016 के लिए Master Video. इस Master Video में हमने राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, व्यक्तिगत व्यक्ति घटना चक्र तथा अर्थव्यवस्था के मोस्ट इम्पॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे उसको हमने इसमें लिया है।